So hey guys welcome to my channel तो आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे renin-angiotensin aldosterone system, ठीक है, कि ये रास सिस्टम जो है वो कैसे वर्क करता है, ठीक है, कौन कौन सी ड्रग्स इसके अंडर आती है, हम लोग सारा अच्छे से पढ़ेंगे। क्लियर है? जैसे कि देखो एंजियोटेंसिनोजन जो है, ठीक है, with the help of renin, renin कौन सिक्रेट करता है? हमारे किडनी, ठीक है, किडनी से रेनिन निकलता है। रेनिन क्या करता है कि जो एंजियोटेंसिनोजन है उसको कन्वर्ट कर देता है एंजियोटेंसिन वन। किसमें कन्वर्ट कर देता है? एंजियोटेंसिन वन। जो एंजियोटेंसिन वन है वो एक इनएक्टिव फॉर्म है, ठीक है, याद रखना कि जो एंजियोटेंसिन वन है वो कैसी फॉर्म है? Inactive form. Clear है? अब जो एंजियोटेंसिन वन है वो with the help of angiotensin converting enzyme किसमें कन्वर्ट हो जाता है? एंजियोटेंसिन, एंजियोटेंसिन टू में, ठीक है। Angiotensin one is converted into angiotensin two with the help of enzyme angiotensin converting enzyme, ठीक है। जो एंजियोटेंसिन टू है वो क्या है? एक्टिव फॉर्म है। क्लियर है? अब जो एंजियोटेंसिन टू है वो एक्ट करता है एंजियोटेंसिन रिसेप्टर पे। क्लियर है? अब जिसकी वजह से क्या होता है कि जो एंजियोटेंसिन रिसेप्टर वन है, ठीक है, वो क्या करता है कि एल्डोस्टेरोन पे एक्ट करना लग जाता है। क्लियर है? अब देखो जो एंजियोटेंसिनोजन है वो एंजियोटेंसिन में कन्वर्ट हुआ with the help of renin, ठीक है। तो अगर हमने ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करना है तो हम रेनिन इनहिबिटर यूज कर सकते हैं, सबसे पहले रेनिन के ऊपर ही, ठीक है। जैसे कि ऐसे याद रखो कि रेनिन की दोस्ती है किसके साथ? किरण के साथ। रेनिन की दोस्ती किसके साथ है? किरण। तो एलिस किरण, रेमी किरण, एनल किरण, समझ में आ गया। तो ये जितनी भी ड्रग्स है ये यूज करते हैं हम किस लिए? To treatment of hypertension. Clear. अब angiotensin one is converted into angiotensin two with the help of angiotensin converting enzyme. अगर हम angiotensin converting enzyme inhibitor use करें तो उसकी वजह से क्या देखने को मिलेगा हमें कि, अ, हाइपरटेंशन को हम लोग क्या कर सकते हैं? ट्रीट कर सकते हैं। जैसे कि ऐसे याद रखो कि एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम प्रिल याद रखना कि जितने भी ड्रग्स हो गए उसके पीछे प्रिल लगेगा, लाइक एनालाप्रिल, लिंजोप्रिल, ठीक है, क्विनाप्रिल, पेरिंडोप्रिल, फोसिनोप्रिल, कैप्टोप्रिल, ठीक है। कैप्टोप्रिल इंपॉर्टेंट है, ये अच्छे से पढ़ लेना एक बार। क्लियर। अब नेक्स्ट क्या है हमारे पास, कुछ ड्रग्स जो एंजियोटेंसिन रिसेप्टर वन पे एक्ट करती है, ठीक है। तो रिसेप्टर पे याद रखना जो सार्टन है, ऐसे याद रख लो कि सार्टन रिसेप्टर पे जाता है। कौन जाता है? सार्टन। मतलब कि जितनी भी ड्रग्स के पीछे सार्टन लगेगा वो किस पे एक्ट करेगी? रिसेप्टर्स के ऊपर। Clear. Drugs does, uh, does not bind to receptor, मतलब क्या है, ऐसी ड्रग्स जो, uh, drugs does not bind to receptor, ये बाइंड तो नहीं करेगी रिसेप्टर पे बट एक्ट करेगी, ठीक है, लाइक लोसार्टन, वालसार्टन, टेलमीसार्टन, कैंडेसार्टन। समझ में आ गई? जितने भी सार्टन सार्टन लगे हैं मतलब वो कहाँ पे एक्ट कर रहा है? रिसेप्टर्स पे। क्लियर है? अब एल्डोस, स्टीरोन पे हम लोग कह सकते हैं जैसे कि स्पाइरोनोलैक्टोन, ठीक है, एप्रीरेनॉन, ये सारे किसमें एक्ट करते हैं, एल्डोस्टेरोन पे, ठीक है, जो कि वाटर रिटेंशन में हेल्प करता है। समझ में आ गई बात? तो ये बहुत ही इजी वे से मैंने बताया कि रास सिस्टम क्या है, ठीक है, कौन कौन से हम ड्रग्स यूज़ कर सकते हैं हाई टेंशन को ट्रीट करने में, ठीक है, हाइपरटेंशन को ट्रीट करने में कौन कौन से ड्रग्स यूज़ कर सकते हैं। आई होप यू अंडरस्टैंड, ठीक है, आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो इस टॉपिक का।